सब्जेक्ट के हो तो जो आपका वहां पर होता है ना सिलेबस ugc net के अंदर, हाँ जी I think अभी लाइव आया क्या? ठीक है, तो मेरे को दोबारा से डिस्कस करना होगा इतना, है ना। Hello everyone, welcome to Nav classes. I am Navdeep Kaur और आज मैं आपके साथ हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का नोटिफिकेशन डिस्कस कर रही हूँ। ठीक है, तो ये इसके अंदर fifteen hundred thirty five post के लिए वैकेंसी निकली है डिफरेंट सब्जेक्ट्स में। सिलेबस जो होगा वो आपका कमीशन की वेबसाइट पे H P S C dot G O V dot in पे मिल जाएगा। तो इसके अंदर आपके हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे जिसमें से नाइन्टी क्वेश्चंस आपके कंसर्न सब्जेक्ट से होंगे। कंसर्न सब्जेक्ट का मतलब होता है जैसे अगर आपका कॉमर्स सब्जेक्ट है तो कॉमर्स के ugc net के लिए जो सिलेबस है ना, exactly same syllabus H P S C का है। मुझे पता है मेरे सारे स्टूडेंट्स काफी सालों से H P S C assistant professor देते आए हैं और लेते आए हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर आपका कोई और सब्जेक्ट है तो ugc net के लिए जितने भी सारे सब्जेक्ट्स आप प्रिपेयर करते हो बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर आपको प्रिपेयर करने हैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि इसमें पेपर वन नहीं आएगा आपका, ओनली आपका खुद का सब्जेक्ट आ रहा है। बाकी के जो टेन क्वेश्चंस हैं वो होंगे general awareness, general mental ability, comprehension, logical reasoning, analytical ability. तो यानी कि जैसे हमारा पेपर वन होता है बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ से मान लो पैसेज आ गया या लॉजिकल रीजनिंग आ गई, ठीक है, उस टॉपिक से रिलेटेड होंगी। Decision making, problem solving, basic numeracy, data interpretation, history, geography, polity, culture of Haryana, Haryana से रिलेटेड आपके भी होंगे। सो टाइम ड्यूरेशन एग्जाम की टू आवर्स होगी, सभी क्वेश्चंस के इक्वल मार्क्स होंगे और फाइव ऑप्शंस होंगी। Fifth option will be learn for situation where candidate intend to leave the question. अगर आप कहते हो कि ये क्वेश्चन मुझे अटेम्प्ट करना ही नहीं है तो आप फिफ्थ ऑप्शन पर जा सकते हो। One fourth marks will be deducted for negative marking. So भाई यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होगा कि चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चूज कर लीजिए और तभी चूज कीजिएगा अगर आपको लगता है कि आपको करेक्ट आंसर आता है, नहीं तो पांचवा ऑप्शन की आप अटेम्प्ट ही नहीं करना चाहते ताकि माइनस ना हो जाए इसके मार्क्स, तो उसके लिए होगा। इन केस कैंडिडेट कोई ऑप्शन को अटेम्प्ट करता ही नहीं है या फिर डार्क ही नहीं करता फिफ्थ वाले ऑप्शन को, then one fourth marks cut जाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना तो बेटर है कि पांचवे वाले ऑप्शन को टिक कर लिया जाए। ठीक है, is this clear? हाँ जी। So question will be bilingual, मतलब दोनों लैंग्वेज में आएगा, इंग्लिश हिंदी या आपका कोई भी सब्जेक्ट है उस हिसाब से। Weightage of exam will be eighty seven percent of the exam and बाकी का twelve point five percent interview. इसका मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर की परमानेंट वैकेंसी के लिए आपको एग्जाम का जो वेटेज होगा वो एटी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब एग्जाम आप बहुत अच्छा दीजिए, और इंटरव्यू के twelve point five percentage weightage होगा।
Candidate will have to secure fifty percent marks in case of general category and forty five percent marks reserve category के अंदर रिटन एग्जाम में कम से कम इतना करना है, तो आपको आगे इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा। ठीक है, कैंडिडेट को two times, candidate to the extent of two times including bracket candidate if any, bracket मतलब all horizontal vertical reservation classes, मतलब जो कि अदर रिजर्व क्लासेस के अंदर है। तो number of vacancy category wise called for the interview, जितनी वैकेंसी है या कितनी कैटेगरी है उसके हिसाब से आपको इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली तैयारी कैसे करनी है, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके हिसाब से आपका ugc net का जो पेपर टू वाला पेपर होता है उतना आपको अच्छे से कवर करना है, और पेपर का वन का आपको जनरल अवेयरनेस और आ, हरियाणा से रिलेटेड अवेयरनेस और बेसिक जो लॉजिकल रीजनिंग वगैरह हम करते हैं पेपर वन की इजी इजी वो सी चीज़ें करनी है। और हरियाणा की कल्चर हिस्ट्री, आपको कल्चर हिस्ट्री देखना है तो आप जस्ट गूगल सर्च कर लेना, आराम से मिल जाएगा। ठीक है, polity economy culture of the Haryana P D F आपको कोई ना कोई मिल ही जाएगी। ठीक है, अगर मेरे पास होगी तो मैं भी आपको दे दूंगी, बता दूंगी। आप साथ जुड़े जुड़े रहो। ठीक है, nav classes टेलीग्राम पे, nav classes ऐप में, तो आपको कहाँ पे क्या मिल रहा है आपको पता चल जाएगा। अब आती है बारी पेपर टू की, यानी कि तैयारी कैसे करें। अगर आपका पेपर टू कॉमर्स है या मैनेजमेंट है तो nav classes ऐप के अंदर जो ugc net की तैयारी कर रहे हो अगर आप, तो वो सेम ही चलेगी। और अगर आप सिर्फ हरियाणा वाले एग्जाम के लिए करना चाह रहे हो तो आप ओनली कॉमर्स या ओनली मैनेजमेंट ले सकते हो। तो उसके लिए जैसे कि ये ओनली कॉमर्स या ओनली मैनेजमेंट का कोर्स है, अगर आप पेपर वन नहीं करना चाह रहे हो तो फिर गेट this course पे क्लिक करके आप ले सकते हो। ठीक है, और कल पच्चीस और छब्बीस को एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी चलने की संभावनाएं हैं, तो आप उस पर कोड पे क्लिक करेंगे तो वो भी ले सकते हो। अगर आप ugc net की भी तैयारी कर रहे हो तो फिर ugc net और हरियाणा वाला एग्जाम, इन दोनों के लिए साथ ही तैयारी हो जाएगी, क्योंकि the syllabus is exactly same. ठीक है, सो इस तरीके से आप अपनी तैयारी कीजिए। एंड कोई और क्वेरी होगी इस एग्जाम से रिलेटेड तो मुझे ज़रूर से पूछिएगा। ठीक है, मैं आपके लिए डेफिनेटली वीडियो लेकर आऊँगी। ठीक है, so thanks to everyone and have a nice time. और अगर मैं ये वाली पी डी एफ दूंगी ना आपको, अगर आपको चाहिए polity economy culture of Haryana वाली, तो ये आपको nav classes ऐप के अंदर ये वाले कोर्स में दे दूंगी। ये जो आपका वीकली फाइव रुपीज़ का कोर्स है, यानी कि इसके फाइव रुपीज़ लाइफ टाइम होते हैं और कोई पैसा नहीं देना एक बार के बाद, वो जस्ट इतना है कि आपके कोर्स में एंट्री हो जाए, बाकी लाइफ टाइम इसकी वीडियो और पी डी एफ आपको मिल जाती है। ठीक है, तो इसके अंदर हम दे देंगे एक्स्ट्रा चीज़ें। चलो, thank you and stay bless, have a nice time. कोई और क्वेरी है बेटा? मैम इसकी प्रिपरेशन की टिप्स, मैम अगर net E W S qualify है तो जनरल से बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। मैम पेपर टू सब्जेक्टिव में प्रॉब्लम हो रही है, तो पेपर टू सब्जेक्टिव आपको जो मैं आ, यहाँ पे कोर्स में करवा रही हूँ ना nav classes ऐप में, सेम ही रहेगा। ठीक है, कंटेंट में जाके आप देख लोगे कि सारी वो मिल जाएगी।
कहते हैं पी डी एफ वगैरह भी, और उसके साथ लाइव रिकॉर्डेड का ऑप्शन बन जाएगा और आप लाइव में ऐसे सारे टॉपिक्स कवर कर लेंगे। सिलेबस एग्जैक्टली सेम है, ठीक है। मैं आपको सब कुछ पढ़ा रही हूँ, you should do it, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो रही हैं। जो मिस हो गई क्लासेस वो मिस भी मिल जाएंगी और जो आगे आने वाली है वो भी मिल जाएगी, ठीक है। टिप्स यही है कि जो मान लीजिए आपको ये कवर करनी है तो इसको अच्छे से कवर कीजिए, ठीक है। सब्जेक्टिव के लिए भी वही चीज़ें होती है, आ, बस आपको लिखना आना चाहिए। अगर आप सब्जेक्टिव एग्जाम में है तो आप बचपन से लेकर आज तक सब्जेक्टिव ही तो देते आए हैं। वैसे यहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन थोड़ी है, इसमें तो एम सी क्यूज बेस्ड है, ठीक है। तो हाँ, अगर आप सिक्स मंथ एंड अबव वाला कोर्स लेते हो तो उसके अंदर आपके पास टेस्ट सीरीज फ्री मिलेगी और उससे भी ढेर सारी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। एम सी क्यू का ही है, खामोखा कंफ्यूज कर दिया, सब्जेक्टिव थोड़ी है। कॉमर्स की कितनी सीट्स है? आपको तो बेटा एक सीट चाहिए ना, हजार सीट्स हो चाहे दो सीटें हो, आपको अच्छा देना है, मैक्सिमम बेस्ट देना है ताकि आपका बेस्ट आए। एच पी एस सी क्लास लीजिए। एच पी एस सी की क्लासेस अगेन आपको इस चीज को समझना होगा, सिलेबस is exactly same, जो कॉमर्स वाले बच्चों का कोर्स है वही कोर्स वही क्लासेस चलेंगी, ठीक है। मैं खामोखा आपको मिस रिप्रेजेंट करने के लिए एक कोर्स और निकाल दूँ एच पी एस सी वाले नाम से तो क्या वो चलेगा? या मैं सीरियसली बोल रही हूँ कि जो आपका एच पी एस सी वाले एग्जाम में कोर्स आएगा सिलेबस वही मैं इस कोर्स में भी करा रही हूँ, राइट। तो आप इसी कोर्स को लीजिए, दोनों में काम आएगा, ugc net के अंदर भी और H P S C S E के नाम उसमें भी, ठीक है। सिर्फ थंबनेल चेंज करने से, अंदर का कंटेंट सेम रखने से तो चीटिंग वाली बातें हो जाती है ना, बात सेम है, आपको मैं बोल रही हूँ that will be enough for you, ठीक है। Because I know कि मैं पूरा सिलेबस कवर कराती हूँ। आपका प्रीवियस क्वेश्चन वाला कोर्स वन ईयर वाला आंसर में एक्सप्लेनेशन है, हर एक क्वेश्चन के आंसर में एक्सप्लेनेशन है, बिल्कुल। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया, देखो ना मैंने सामने रखा हुआ है आपका नोटिफिकेशन, ये लो ऑफिशियल है, एच पी एस सी की वेबसाइट पे आप चेक कर लीजिए, ठीक है। और कुछ फुल नोटिस नहीं आया कि अभी आ गया है। और अभी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में एच पी एस सी दिया था सिलेबस का ऑब्जेक्टिव भी फिर सब्जेक्टिव भी, अच्छा ठीक है, वो में भी कुछ और होगा, इसमें ऑब्जेक्टिव ही लिखा हुआ है। Okay, so you can study with my videos, ठीक है। nav classes ऐप में एक चैलेंजर बैच आप ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा ये वाला, ठीक है। और अगर आप मैनेजमेंट के हैं तो मैनेजमेंट का ईगल बैच, ठीक है, दोनों का काम हो जाएगा, ugc net का भी और एच पी एस सी का भी, ठीक है। Okay, thank you and stay bless, all the very best for NET J R F and H P S C assistant professor exams. क्या बताऊं एकता, दूसरे स्टेट के दे सकते हैं क्या? हाँ दे सकते हैं, लेकिन अपने स्टेट वाले को थोड़ी ज़्यादा वो प्रेफरेंस देते हैं, ठीक है। वहाँ जाके आपको जॉब करनी पड़ेगी अगर जॉब करनी है तो। ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में एच पी एस सी ने चेंज कर दिया पैटर्न, हाँ सब्जेक्ट का कौन सा है। इन केस अगर सब्जेक्टिव आता भी है तो हम बचपन से सब्जेक्टिव देते आए हैं ना भाई, तो वैसे ही देना है। हर क्वेश्चन का आपको एक्सप्लेनेशन देना होगा और कोशिश कीजिएगा कि आप फ्लो चार्ट वे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें, और अगर सब्जेक्टिव आता है तो और एग्जाम्पल्स देने की कोशिश कीजिए, देखिए बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। ठीक है, एक्सप्लेन भी कीजिए, पॉइंट्स में आंसर दीजिए, ये सब इंपॉर्टेंट होता है सब।